नमस्कार, आप देख रहे हैं EK News24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath ने vidhan sabha में संबोधित करते हुए अयोध्या, काशी और मथुरा का जिक्र करते हुए महाभारत की एक किस्सा का याद दिलाए, जिसके बाद yogi adityanath का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से viral हो रहा है। तो चलिए खबर में विस्तार से जानेंगे कि आखिर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने महाभारत की वो कौन सी किस्सा की याद दिलाई है जिसका वीडियो इस वक्त तेजी से viral हो रहा है। उत्तर प्रदेश की तीन धार्मिक नगरियों में हिंदुओं के प्रमुख स्थलों को लेकर सूबे के cm yogi adityanath ने बीते बुधवार को महाभारत का एक किस्सा याद दिलाया। लखनऊ स्थित vidhan sabha में उन्होंने कहा कि भगवान श्री कृष्ण ने तब जैसे पांच गांव मांगे थे, वैसे ही अब समाज सिर्फ तीन स्थानों की बात कर रहा है। ये तीनों भूमि हमारी आस्था का केंद्र है। सोशल मीडिया पर UP के मुख्यमंत्री के इस बयान से जुड़े कई वीडियो और फोटो तेजी से viral हो रहे हैं। खुद yogi adityanath ने एक्स हैंडल से इससे जुड़ी एक क्लिप शेयर की जिसमें उनका बयान था और उन्होंने कैप्शन में लिखा था, हमने तो केवल तीन जगहें मांगी। अयोध्या धाम का उत्सव लोगों ने देखा। नंदी बाबा ने भी कहा कि हम काहे इंतजार करें और हमारे कृष्ण कन्हैया कहाँ मानने वाले हैं। वैसे yogi adityanath की स्पीच से जुड़े वीडियो के viral होने के बाद लोग इस पर तरह-तरह की प्रतिक्रियाएं देने लगे। कई लोगों ने उनके इस बयान का समर्थन किया, मगर एक्स पर यूजर्स का एक धड़ा ऐसा भी था जो कि UP में शिक्षक भर्ती के मसले पर दर्द बयान करते हुए सूबे की सरकार से सवाल करता नजर आया। कुछ सोशल मीडिया यूजर्स ने यह भी याद दिलाया कि राज्य में पाँच साल से शिक्षक भर्ती नहीं की गई है। एक यूजर ने लिखा कि धर्म के मुद्दों में कब तक उलझा कर रखा जाएगा, पाँच साल से UP में शिक्षक भर्ती नहीं हुई है। शिक्षक नहीं भर्ती किए जाएंगे तो देश का भविष्य कैसे शिक्षित होगा? यानी आप चाहते ही नहीं हो कि देश का भविष्य शिक्षित हो, ऐसा इसलिए क्योंकि फिर वह शिक्षित होकर नौकरी मांगेगा। एक अन्य यूजर ने लिखा कि क्या अब इस देश में और कोई काम नहीं रह गया है, केवल मंदिर, मस्जिद और हिंदू मुस्लिम के जरिए इस देश को आप लोग कहाँ ले जाना चाहते हैं। एक अन्य ने लिखा कि प्रदेश के युवाओं ने आपसे सिर्फ नौकरियां मांगी पर उन्हें वो नहीं मिली। UP के युवाओं की बेरोजगारी का आलम पूरे देश ने देखा है। बता दें कि UP के सीएम ने गुरुवार को यानी कि आज सदन में कहा था, अयोध्या सुनियोजित तिरस्कार झेलती रही, लोक आस्था और जन भावना के साथ ऐसा खिलवाड़ संभवतः दूसरी जगह देखने को मिला नहीं होगा। अयोध्या के साथ अन्याय हुआ, मैं जब अन्याय की बात करता हूं तब मुझे पांच हजार साल पुरानी बात याद आने लगती है। पांडवों के साथ भी तब अन्याय हुआ था। कृष्ण तब कौरवों के पास गए थे और उन्होंने कहा था कि बस दे दो पांच ग्राम, रखो धरती तमाम। दुर्योधन वो भी दे न सका, आशीष समाज का ले न सका। महाभारत के किस्से को लेकर yogi adityanath ने आगे कहा, दुर्योधन ने तो कृष्ण को बंधक बनाने का प्रयास किया, यही तो हुआ अयोध्या, काशी और मथुरा के साथ। हमने यही तो कहा, उस समय पांच गांव मांगे थे। भगवान कृष्ण जब पहले समझौता कराने गए थे तब उन्होंने कहा था कि देना हो तो आधा दो, अगर इसमें बाधा है तब इसमें पांच ग्राम दे दो। लेकिन यहाँ तो समाज सैकड़ों साल से सिर्फ तीन की बात कर रही है, वो भी इसलिए क्योंकि वे विशिष्ट स्थल हैं और ईश्वर की अवतरण धरती है। तो जैसा कि आपने सुना, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath ने vidhan sabha में संबोधित करते हुए महाभारत की एक किस्सा याद दिलाई, जिसको लेकर उन्होंने कहा कि महाभारत में श्री कृष्ण ने केवल पांच गांव मांगे थे, हालांकि अभी का जो समाज है वो सिर्फ तीन स्थान मांग रहा है। उन्होंने कहा कि ये तीनों स्थान वो हमारे धार्मिक आस्था के केंद्र हैं, जिसमें अयोध्या, काशी और मथुरा शामिल है। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए eknews24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल eknews24 को सब्सक्राइब कर ले। यदि आप हमें Facebook पर देख पा रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को भी फॉलो करें। धन्यवाद।